So hello guys, welcome to my YouTube channel. आज हम एक्सप्लेन करेंगे इन His Shadow Movie को, तो स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए शुरू करते हैं। कहानी की शुरुआत में एक अंधे व्यक्ति को दिखाया जाता है जो कि अपने दोस्त के साथ कोई गेम खेल रहा होता है। उस अंधे व्यक्ति के पास पालतू कुत्ता भी होता है। अंधा व्यक्ति अपने दोस्त को कहता है कि मुझे अपना नया गाना सुनाओ, तो उसका दोस्त उसे नया गाना सुनाता है और अंधे व्यक्ति को गाना पसंद भी आता है। तभी उस अंधे व्यक्ति का बड़ा भाई आ जाता है जिसका नाम इब्राहिम होता है। अब कहानी में पहले का सीन दिखाया जाता है। एक कपल दूसरे देश में आता है और एक दुकान को पसंद कर लेता है और जो देखा जाता है लेडीज प्रेग्नेंट भी होती है। अब वह कपल अपना रेस्टोरेंट ओपन कर लेते हैं। उनका एक बच्चा पैदा होता है जिसका नाम इब्राहिम होता है। इब्राहिम बड़ा, तभी इब्राहिम के पापा एक औरत को शादी करके घर ले आते हैं। एक साल बाद उस औरत को भी बच्चा हो जाता है। इब्राहिम की मम्मी वॉश बेसिन साफ कर रही होती है जिसमें अडामा के बाल भी होते हैं। तो अडामा की मम्मी को लगता है कि इब्राहिम की मम्मी उसके बेटे पे टोना टोटका कर रही है। इसको लेके दोनों के बीच में बहुत बहस होती है। अब दोनों लड़के बड़े हो जाते हैं। इब्राहिम अपने दोस्तों के बीच में रहना शुरू कर देता है और अडामा अपने पापा के साथ रेस्टोरेंट में रहता है। उनकी एक बहन भी होती है। अब इब्राहिम चोरी करते हुए पकड़ा जाता है तो उसके पापा उसे बहुत मारते हैं। इसी बीच अडामा का एक्सीडेंट हो जाता है। अब अडामा की मम्मी सोचती है कि यह एक्सीडेंट काले जादू की वजह से हुआ है और लड़के की आंखें की रोशनी भी चली जाती है। अडामा के पापा नया घर ढूंढ रहे होते हैं ताकि अडामा को कोई परेशानी ना हो उस छोटे घर में रहने में। तभी इब्राहिम अपने पापा के पास आता है और बोलता है मुझे अपार्टमेंट मिल गया है, लेकिन उसके पापा उसे उल्टा सीधा बोल के चले जाते हैं। इब्राहिम अपनी मम्मी के साथ दूसरे अपार्टमेंट में शिफ्ट हो जाता है। अडामा के पापा अडामा से बहुत प्यार करते हैं और इब्राहिम को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। अडामा को काफ़ी दूर का सुनाई दे जाता है। यह इब्राहिम अडामा के दोस्त यानी मलिक को मार रहा होता है क्योंकि वो उसकी बहन को पसंद करता है। ये बात अडामा अपनी बहन को बताता है जिससे वह बहुत गुस्सा हो जाती है। इसी समय अडामा के पापा सीढ़ियाँ उतर रहे होते हैं तो उनको हार्ट अटैक आ जाता है और वो मर जाते हैं। अब अडामा के पास एक औरत आती है जो कि बहुत रहस्यमय होती है और कहती है कि मैं मदद कर सकती हूँ, और वो वहाँ से गायब हो जाती है। अगले सीन में दो लोग रोबरी करते हैं और इब्राहिम अडामा के घर बहुत सारे पैसे लेके आता है और अडामा के घर में रख देता है। अडामा इब्राहिम को बोलता है यह सब मेरे घर में मत रखो, लेकिन इब्राहिम नहीं मानता। थोड़े दिन बीत जाते हैं। अगले सीन में पुलिस एक आदमी को पकड़ती है तो इब्राहिम पुलिस से उस आदमी को बचा लेता है। अब अडामा अपने घर में म्यूजिक प्रैक्टिस कर रहा होता है, तभी उसके घर में चोर आते हैं और उसके कुत्ते को मारकर सारा पैसा ले जाते हैं। थोड़ी देर बाद अडामा को इस सब का पता चलता है तो वो बहुत उदास हो जाता है और अपने कुत्ते को अंतिम विदाई दे देता है।
अगले सीन में अडामा एक रहस्यमय औरत के पास जाता है और रोने लग जाता है और कहता है, जिसने मेरे कुत्ते को मारा है मुझे उसकी मौत चाहिए। वो औरत काला जादू करने लगती है। अब अडामा उठता है तो उसकी आंखों की रोशनी वापस आ जाती है। अगली सुबह अडामा इब्राहिम के दुश्मन यानी कि एडी के पास जाता है और सारा माल लौटाने के लिए कहता है। इब्राहिम का दुश्मन उसको वहां से भाग जाने के लिए बोलता है और अडामा चला जाता है, लेकिन अडामा को बीच रास्ते में इब्राहिम पकड़ लेता है और बहुत मारता है और अपने पैसे के लिए बोलता है और उसे शक भी होता है कि अडामा एडी से मिल चुका है। अब मलिक अडामा की बहन को बताता है कि इब्राहिम ने अडामा को कैद कर। अगले सीन में इब्राहिम अडामा की मम्मी को अडामा से मिलवाने के लिए लेकर आता है तो अडामा अपनी मम्मी को बताता है कि मेरी आंखों की रोशनी वापस आ चुकी है और वह देख सकता है। अब अडामा वहां से भागने के चक्कर में इब्राहिम की मम्मी यानी कि हैगना के सर पे पत्थर मार देता है और वो बेहोश हो जाती है। अब दोनों माँ बेटे वहां से भाग जाते हैं और एडी के पास चले जाते हैं। इब्राहिम को जब अपनी मम्मी के बारे में पता चलता है तो वो गुस्से से पागल हो जाता है। अडामा को बहुत बुरा लग रहा होता है जो उसने इब्राहिम की मम्मी के साथ किया। तो अडामा की मम्मी उसे समझाती है कि ये सब गलती से हुआ है। हैगना यानी इब्राहिम की माँ कोमा में चली जाती है, जिसकी वजह से इब्राहिम पागल हो जाता है और लोगों से वसूली करने लग जाता है। जो वसूली नहीं देता इब्राहिम उसे मार डालता है। अगले सीन में मलिक अडामा से मिलने के लिए आता है और अडामा मलिक को बता देता है कि मुझे आँख, मेरी आंखों की रोशनी आ चुकी है वापस। ये बात सुनकर दोनों बड़े खुश होते हैं, लेकिन अडामा जब भी सोता है उसको चुड़ैल के सपने आते हैं। गलती से अडामा की बहन इब्राहिम को मलिक के बारे में बता देती है कि उसे पता है कि अडामा कहाँ छुपा है। तो इब्राहिम मलिक को की उंगली काट कर अडामा के पास भेज देता है, जिससे देख अडामा बहुत गुस्सा हो जाता है और अपने दोस्त को बचाने आ जाता है और साथ में एडी के पूरे गैंग को ले आता है। लेकिन वह साथ में पुलिस को भी फ़ोन कर देता है, जिससे पुलिस सारे गैंग को पकड़ ले। अब अडामा इब्राहिम के सभी लोगों को मार देता है और साथ में इब्राहिम को भी चक्कू मार देता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। इतनी देर में पूरी पुलिस फोर्स वहां आ जाती है और सारे क्रिमिनल्स को पकड़ लेती है। क्योंकि पुलिस को पहले से पता था कि अडामा देख नहीं सकता, तो पुलिस उसे छोड़ देती है और अडामा वहां से चला जाता है और बच जाता है। इस कहानी से मेरे को ये लगता है कि इब्राहिम को चुड़ैल का जादू बचपन में ही मिल जाता है, इसीलिए उसके पास सब कुछ होता है। लेकिन जब अडामा को चुड़ैल का जादू मिलता है तो इब्राहिम का बुरा वक्त शुरू हो जाता है। आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में बताइए और आगे की और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.